नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे गणगौर के उद्यापन की विधि की। गणगौर का उद्यापन विवाहित महिलाओं के लिए ज़रूरी माना जाता है। गणगौर का उद्यापन शादी के बाद कभी भी किया जा सकता है। इसे गणगौर का उजमन या उजरना भी कहते हैं। कुछ परिवारों में लड़की की शादी के बाद पहले साल ही गणगौर का उद्यापन कर दिया जाता है। गणगौर का त्यौहार और व्रत बड़े उत्साह से किया जाता है। महिलाएं गणगौर का पूजन भक्ति भाव के साथ करके माँ गौरी का आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। पूजा में गुणे चढ़ाए जाते हैं, गणगौर के गीत गाए जाते हैं। गणगौर का उद्यापन करने की विधि। गणगौर का उद्यापन करने के लिए सोलह सामान की सुहाग पिटारी बनानी चाहिए। सुहाग पिटारी में यह सामान होने चाहिए। ये सभी सोलह सामान सोलह सोलह होने चाहिए। मेहंदी, कांच, कंघा, सिंदूर, बिंदी, काजल, चूड़ी, बिछिया, ब्लाउज पीस, रुमाल, नाक की लौंग या नथ, हेयर पिन या रिबन, स्टील की प्लेट, रुपए, चांदी का तार, बास्केट या टोकरी जिसमें सारा सामान रखना है। हर टोकरी में उपरोक्त सामान एक एक रख लें। इस प्रकार सोलह पिटारी बनेगी। प्रत्येक टोकरी में पंद्रह सामान होने चाहिए। टोकरी समेत सामान की संख्या सोलह हो जाएगी। रुपए अपनी श्रद्धा के अनुसार दस से सौ रुपये तक रखे जा सकते हैं। गणगौर उद्यापन के लिए सोलह सुहागन औरतों को एक दिन पहले गणगौर के उद्यापन और भोजन का निमंत्रण दे दें। गणगौर के उद्यापन के दिन बगीचे से जेले लावें। पानी से भरे लोटे को फूल व दूब से सजाएं, यही जेले कहलाते हैं। औरतों के साथ गीत गाते हुए घर आएं और घर आकर गणगौर की पूजा करें। गणगौर की कहानी सुनें। गणगौर पूजन के बाद पूजा के स्थान पर ये सामान रखें। एक थाली में सोलह जगह चार चार पूड़ी व हलवा निकाल कर रखें। सोलह पिटारी सुहाग के सामान के साथ रखें। संखिया या देवर के लिए तौलिया या कपड़े, नारियल व रुपए निकाल कर रख लें। ननद के लिए बेस और सुहाग के सामान निकाल कर रखें। अब हाथ जोड़कर ईश्वर गणगौर से प्रार्थना करें। आपकी कृपा से आज मैं गणगौर का उद्यापन कर रही हूँ। मेरा सुहाग परिवार घर में सुख समृद्धि और कृपा दृष्टि बनाए रखना। इसके बाद महिलाओं को खाना खिलाएं। सोलह सुहागनों को खाना खिलाते समय पहले थाली वाली चार पूड़ी व हलवा परोसें, फिर बाद में जो भी आपने बनाया है वह परोसें। देवर या जेठ को भी खाना खिलाएं। खाना खिलाने के बाद सभी औरतों को सुहाग पिटारी दें। संखिया, साखिया या सखिया उद्यापन का साक्षी होता है।
देवर या घर का कोई भी लड़का जैसे भांजा, भतीजा या आपसे उम्र में छोटा हो, सगे भाई के अलावा संखिया बनाया जा सकता है। संखिया को कपड़े, तौलिया, नारियल व रुपए देकर उसके कान में कहें, मेरे गणगौर के उद्यापन की हामी भरना, मैंने गणगौर का उद्यापन किया है, मान लेना। इस प्रकार गणगौर का उद्यापन संपन्न होता है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सभी को यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें। तो मैं फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। जय माता दी।